आज मैं आंवले का पाचक बना रही हूँ, जिसे मैं सालों भर स्टोर करके रखूँगी। और आप लोगों को तो मालूम है, आंवले कितना गुणकारी होता है। आप भी अगर चाहे तो बनाकर रख लीजिए। जिस आंवले में दाग लगा होता है, उसे आप इस तरीके से काट लीजिए। और दाग लगा हुआ आंवले को फेंकिए मत, उसे भी सुखाकर धूप में पाउडर बनाकर रख लीजिए और नारियल का तेल में मिलाकर बालों में लगाइए, आपका बाल काला, घना और लंबा मुलायम होगा। आंवले में कट का निशान लगा होता है, उसी पर आपको चाकू रखकर दबाते हुए चारों ओर से कट लगाना है, आपको काटना नहीं है। सारे के सारे आप इसी तरीके से कट का निशान लगाते जाइए और कांच के बुइया में रखते जाइए। जमाइन को आप गर्म कर लीजिए, चम्मच की सहायता से हिलाते हुए इसे गर्म करना है फुल फ्लेम पर। और जब ये गर्म हो जाए, इससे आवाज़ आने लगे तो आप गैस को बंद कर दीजिए और इसे होने दीजिए ठंडा। जब ये ठंडा हो जाए तभी आप इसको आंवले में डाल दीजिए। और यहाँ पर मैं नमक डाल रही हूँ सादा और थोड़ा सा ली हूँ मैं सेंधा नमक। नमक इसमें ज़्यादा लगता है, आप इसमें नमक ज़्यादा करके डालिए। और इसका ढक्कन लगाकर इसे डेली धूप में सूखने दीजिए। इससे पानी निकलेगा, उसी से पाचक तैयार होगा। और आंवले भी उसी से आप देखेंगे धीरे धीरे करके पूरा गल जाएगा। जब वो गल जाए तो आप रख दीजिए बंद करके और हर एक साल उसे धूप में डालिए, आपका पाचक तैयार होगा। और इसे पेट दर्द में और कभी भी खाइएगा तो फ़ायदा ही करेगा, तो आप भी बना लीजिए।